हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का हमारे YouTube channel easy to learn by Jeeten sir में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम लोग CAIIB retail banking के यूनिट 11 को डिस्कस कर रहे थे, जो कि delivery channel in retail banking के ऊपर था दोस्तों। इसमें हम लोगों ने अभी तक डायरेक्ट चैनल को देखा। डायरेक्ट चैनल में ब्रांचेस और एक्सटेंशन काउंटर होते हैं, और दूसरा था इलेक्ट्रॉनिकली और रिमोट चैनल, उसमें ATM, point of sale, mobile banking, internet banking, ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो हम लोग इलेक्ट्रॉनिकली चैनल में एटीएम को कवर कर लिए थे और आगे है दोस्तों पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल, ठीक है दोस्तों, तो इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। Point of sale terminal are enablers of payments of credit and debit card, ठीक है दोस्तों। ये पॉइंट ऑफ सेल जो टर्मिनल है ये क्रेडिट और डेबिट कार्ड के पेमेंट के लिए मर्चेंट एस्टेब्लिशमेंट में जहाँ भी ये एक्सेप्ट किया जा रहा है, ठीक है दोस्तों, वहाँ पे किया जाता है। आप सामान खरीद लेते हैं, अपना कार्ड देंगे तो वहाँ पे वो लोग पीओएस मशीन पे उसको स्वैप करते हैं, ठीक है दोस्तों। पीओएस प्रोसेस क्या है? पीओएस इसलिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन टर्मिनल, यह एक छोटा सा इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है दोस्तों, use in a electronic point of sale system. The terminal interact with computer file to approve transaction and transmit sales information for posting against customer account, ठीक है दोस्तों। तो एक छोटी सी मशीन होती है दोस्तों, आप लोग भी देखे होंगे, उसमें आप अपना एटीएम कार्ड को सेव करते हैं तो सारे इन्फॉर्मेशन को ले लेता है और उसमें आप कितने अमाउंट का ट्रांजैक्शन किए हैं वो फिट कर दिया जाता है, जिससे कि वो आगे ट्रांजैक्शन के लिए आपके खाते से पोस्टिंग करने के लिए फॉरवर्ड कर देता है, ठीक है दोस्तों। There are two basic types of POS terminal. ये दो तरह के बेसिक टर्मिनल, बेसिक टाइप्स होते हैं दोस्तों। Electronic, electronic cash register that are used by high volume merchant, ठीक है दोस्तों, ये जिनका बिजनेस ज़्यादा है, हाई वॉल्यूम बिजनेस है, वो लोग इसको यूज करते हैं। दूसरा such as department store and dial up terminal. दूसरा होता है दोस्तों डायल अप टर्मिनल। एक होता है इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर ईसीआर जिसको बोलते हैं दोस्तों, और एक होता है डायल अप टर्मिनल। तो जो इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर है वो हाई वॉल्यूम मर्चेंट, जो बड़े बिजनेसमैन है दोस्तों, उनके लिए होता है। और ये जो डायल अप टर्मिनल है ये है दोस्तों that automatically dial a special telephone number often a toll free number to obtain authorization, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या होता है दोस्तों कि जो छोटे कस्टमर होते हैं, छोटे व्यापारी होते हैं, उनके लिए ये बनाया गया है दोस्तों। इसमें क्या होता है, फ्री डायल अप नंबर रहता है, वहाँ डायल करने के बाद ये लोग ऑथराइजेशन प्राप्त करते हैं। ठीक है दोस्तों, net settlement when the transfer of fund actually take place may occurs at the same time. ठीक है दोस्तों, इसमें नेट सेटलमेंट होता है दोस्तों, जैसे ही ट्रांसफ़र होता है आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्वेश्चन बनता है कि पीओएस में किस तरह का सेटलमेंट होता है, ग्रॉस सेटलमेंट होता है या नेट सेटलमेंट होता है। तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं कि पीओएस मशीन में नेट सेटलमेंट होता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है afterward, so it may occurs later in the day of POS system. ठीक है, this type of system operate offline, that is a merchant terminal is not connected directly to central computer for authorization of processing of the sales receipt. ठीक है दोस्तों, अब POS terminal is predominantly used for payment for sale and purchase transaction. ठीक है, ये आप जान ही रहे हैं कि ये सेल और परचेज दोनों ट्रांजेक्शन के लिए यूज किया जाता। While an ATM can be use for several other like service like balance inquiry. इसमें बैलेंस इंक्वायरी नहीं कर सकते दोस्तों। ठीक है, in case the bank pays charges which are split among the card issuing bank. अब ये जो चार्जेज कितना होता है दोस्तों, तो ये डिपेंड करता है बैंक टू बैंक, हर बैंक अपना अलग अलग चार्जेस लेते हैं। The bank that owns the POS terminal, the payment company, master card और Visa card and the place where the POS terminal is located. और ये पेमेंट डिपेंड करता है कौन सा कार्ड है दोस्तों, और आपका पीओएस टर्मिनल कहाँ पे है और किस कंपनी का है, ये सारी चीज़ें आप आ, मिला के तब चार्ज डिसाइड किया जाता है। ठीक है दोस्तों, the growth in POS is expected to be huge on going to be range of fifty to seventy percent in the coming year. इनका कहना है दोस्तों कि जो ये पीओएस मशीन है दोस्तों, इस तरह से इसका ब्रॉड यूज हो रहा है कि आने वाले समय में 50 से 70% तक इसका यूज होने लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, bank have agree to put a cap on charge they will levy on withdrawal of cash by customer using POS. In July 2008 the Reserve Bank of India allowed cash to be withdrawal from the merchant establishment with the POS terminal. ठीक है दोस्तों, तो इसमें आप सेल एंड परचेज करने के साथ आप इसमें से कैश विड्रॉल की भी सुविधा दे दी गई है। आरबीआई ने जुलाई 2008 से इसको अलाउ कर दिया दोस्तों, लेकिन इसमें दोस्तों आप एक हज़ार रुपये ही विड्रॉल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, एक हज़ार विड्रॉल आप इस पीओएस टर्मिनल से कर सकते हैं। कैश विड्रॉल की बात कर रहा हूँ दोस्तों। The RBI has however put a ceiling of एक हज़ार per day on withdrawal of cash at merchant outlet using debit card. ठीक है दोस्तों, इसको हमने आपको बता दिया। आगे देखते हैं।
The rationale behind RBI allowing cash withdrawal was to capitalize on the wide range of POS terminal across the country, enhance financial inclusion. ठीक है दोस्तों, तो इनका मानना है कि आरबीआई ने जो पीओएस टर्मिनल पे इसलिए कैश विड्रॉल अलाउ किया कि बहुत सारे जो कम रेंज के कस्टमर हैं, स्पेशली इन रूरल एरिया, जिनको हज़ार रुपये, डेढ़ हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये चाहता है दोस्तों, तो वहाँ जाके इस सुविधा का यूज़ कर सकते हैं और फाइनेंशियल इंक्लूजन के में यह बहुत ही बड़ा फंक्शन है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद आता है दोस्तों मोबाइल बैंकिंग। तो आजकल दोस्तों ये मोबाइल बैंकिंग जो है बहुत ही पॉपुलर डिलीवरी चैनल हो चुका है। The latest and the most convenient delivery channel which has gained lot of interest in retail banking is mobile banking. ठीक है दोस्तों, to put it simply banking can be done at your finger tips. अब आप ये समझ लें मोबाइल सब लोगों के पास है, चाहे वो छोटा सा मोबाइल हो चाहे वो एंड्रॉयड मोबाइल हो। और आप मोबाइल बैंकिंग के लिए दोस्तों आप छोटे वाले मोबाइल से भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इसका रेंज बहुत वाइड हो गया है। ठीक है दोस्तों, finger tip and right in the place where you are, आप जहाँ हैं वहीं से भी आप मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं। It is convenient, simple and readily accessible. ठीक है दोस्तों, बहुत ही सरल है और आसानी से इसको अपनाया जा सकता है। The use of mobile as a delivery channel in retail banking is a recent phenomena. ये नया आइडिया है दोस्तों। Globally mobile banking initiatives were started by Wachovia in 2005। नाम लेने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है दोस्तों, हाँ, इसमें लिखा है वाचोविया, वाचोविया है ये, वाचोविया में 2005 में इसका शुरुआत किया गया था। ठीक है दोस्तों, and full fledged mobile browser in 2007, और 2007 में फुल फ्लैट मोबाइल ब्राउजर भी आ गया था। मोस्ट यूएस बैंक, ठीक है दोस्तों, ज़्यादातर जो यूएस बैंक है, Bank of America, Citi Bank, Wells Fargo launch their mobile banking service in 2007। 2007 से में ही ये लोग लॉन्च कर दिए थे। उसके बाद धीरे धीरे दोस्तों इसका स्कोप बढ़ता गया और अब तो इंडिया में ये हाल है दोस्तों कि ज़्यादातर जो पी एस बीज़ हैं, प्राइवेट बैंक तो पहले ही इसको लॉन्च किए थे, लेकिन अब ज़्यादातर जो पी एस बीज़ हैं दोस्तों उन्होंने भी मोबाइल बैंकिंग शुरुआत कर दी है। अब रीजनल रूरल बैंक में भी मोबाइल बैंकिंग की शुरुआत हो गई है दोस्तों। अब आगे देखते हैं क्या बेनिफिट्स हैं मोबाइल बैंकिंग के, बेनिफिट्स क्या हैं। ठीक है दोस्तों, तो benefit and usage of customer, ये दो तरह से इसको डिवाइड किया गया है दोस्तों, एक कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक स्टाफ के पॉइंट, बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक दोस्तों, तो अब कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखा जाए, facility for using banking facility from where anywhere. ठीक है, तो मोबाइल बैंकिंग है दोस्तों, ये ऐसी फैसिलिटी है जिसे आप कहीं से भी यूज़ कर सकते हो। इजी ऑपरेशन, ऑपरेशन इसका बहुत ही आसान है दोस्तों। Option to pay utility bill, इसमें दोस्तों जो आपके बिल वगैरह हैं, टेलीफोन के बिल, बिजली के बिल, ये सारी चीज़ें सुविधाएँ इसमें दी गई हैं दोस्तों। Transfer of funds between accounts, ठीक है दोस्तों, आपको पैसे का ट्रांसफ़र करना है सेम बैंक में या किसी दूसरे बैंक में, उसको भी आप मोबाइल बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला है facilities for setting up alert for different transaction like account debit for various reason. ठीक है, तो आप जो है इसमें एस एम अलर्ट टाइप का जो फैसिलिटी है दोस्तों उसको सेट कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, facility for shopping and facility for shopping and paying through mobile. ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या है दोस्तों, आपको पैसे ले जाने की ज़रूरत नहीं है, आप मोबाइल आपके पास है तो किसी भी शॉप पे जाके आप इससे शॉपिंग भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसके लिए जो मोबाइल बैंकिंग की सुविधा आई है दोस्तों, इसमें बैंक को क्या फ़ायदा है, easy and most acceptable delivery channel, ये बहुत ही ईजी है दोस्तों और क्राउड मैनेजमेंट में भी ये काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, कॉस्ट इफेक्टिव है, इसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं आता है दोस्तों, ये एटीएम से भी बहुत ही कम कॉस्ट में इसका सॉफ्टवेयर तैयार हो जाता है, तो बैंकों को इसको बहुत ही ईजी होता है। It is not a benefit to bank, और इससे बैंक को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं है तो बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, lesser transaction cost as compare to other channel, इसका क्या है दोस्तों कि अभी मोबाइल बैंकिंग का दूसरे डिलीवरी चैनल से अभी इसका ट्रांजैक्शन कार्ड बहुत ही कम आता है। ठीक है दोस्तों, it is a tool to attract the next generation of client. ये मोबाइल बैंकिंग जो है दोस्तों, आज के जो सेवी टेक नए लड़के हैं उनके लिए ये बहुत अट्रैक्टिव बन रहा है। ठीक है दोस्तों, Reserve Bank of India had come out with the operative guidelines for implementing mobile banking solution. तो दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है ये परमिशन देता है, अगर आपको आपके बैंक में मोबाइल बैंकिंग की शुरुआत करनी है दोस्तों तो पहले सबसे पहले हमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अप्रूवल लेना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, mobile banking operation, let us now discuss about the operation aspect of mobile banking in addition to foreign and private bank. Foreign and private bank के अलावा भी बहुत सारे हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक है जो दोस्तों, उन्होंने मोबाइल बैंकिंग का शुरुआत कर दिया था। तो Union Bank of India is one of the very early public sector bank to offer mobile banking facility to their customer. और उसका नाम क्या था दोस्तों? You mobile. You mobile के थ्रू यूनियन बैंक में दोस्तों मोबाइल बैंकिंग सर्विस ऑफर किया था सबसे पहले। और इसमें क्या क्या फैसिलिटी है दोस्तों यू मोबाइल में? बैलेंस इंक्वायरी है, मिनी स्टेटमेंट ऑफ नाइन ट्रांजैक्शन के मिनी स्टेटमेंट देख सकते हैं, फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं दोस्तों within the bank, mobile to mobile and mobile to account भी आता है दोस्तों। टू अदर बैंक जो है दोस्तों नेफ्ट के थ्रू कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, air ticketing, movie ticket book कर सकते हैं, शॉपिंग है, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं दोस्तों, कारपोरेट फंड ट्रांसफ़र, ठीक है दोस्तों, ये सारी चीज़ें आप यू मोबाइल के थ्रू कर सकते हैं। इसमें आपको stop payment cheque, fee payment, cheque book का जो स्टेटस है, एटीएम हॉट लिस्ट करना है दोस्तों, ब्रांच लोकेटर, ये सारी चीज़ें आप यू मोबाइल पे जो यूनियन बैंक का मोबाइल ऐप्स है दोस्तों उसके थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। और रिक्वेस्ट सर्विस जो है दोस्तों चेकबुक रिक्वेस्ट के लिए, अकाउंट स्टेटमेंट के लिए, लोन के लिए भी आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, डेबिट क्रेडिट कार्ड के लिए, न्यू अकाउंट या फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट खोलने के लिए भी आप इस पर रिक्वेस्ट डाल सकते हैं दोस्तों। और इसमें एम पिन चेंज करने का भी ऑप्शन रहता है, एसएमएस, ठीक है दोस्तों, एसएमएस अलर्ट भी रहता है, change activation code, password, enable disable transaction, feedback and complaints, ये सारी चीज़ें आपको यू मोबाइल बैंकिंग के थ्रू मिल सकती है। ठीक दोस्तों, the registration for mobile banking services is done through any of the bank ATM, the procedure of registration as follow. तो दोस्तों आप सभी लोगों को ये पता होगा, आप किसी भी ब्रांच में या बैंक के एटीएम में जाके आप यू मोबाइल के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, customer has to insert debit card, ये प्रोसेस बताए हैं दोस्तों। और उसके बाद आपके पास मोबाइल पे मैसेज आएगा, फिर एम पिन आएगा दोस्तों, उसके थ्रू आप लोग इसका एक्टिवेशन कर सकते हैं। अब इसके लिए दोस्तों जो मोबाइल है वो कौन सा होना चाहिए, इसके ऊपर भी थोड़ा सा देख लेते हैं। Another public sector bank Indian Overseas Bank has launch their mobile banking operation in 2009। Union Bank के बाद दोस्तों 2009 में जो ओवरसीज बैंक था उन्होंने भी अपना मोबाइल बैंकिंग ऑपरेशन लॉन्च किया था। The procedure for availing the facility in detail below, और उसका प्रोसीजर ये था दोस्तों, for using the mobile banking facility customer should use a mobile having any of the modes S M S, G P R S, J two M E. Generally G P R S facility is available in the almost all all the basic sets. ठीक दोस्तों, तो नॉर्मली ये जो सेट में ये सेटिंग रहेगी दोस्तों, उनके थ्रू आप लोग मोबाइल बैंकिंग यूज कर सकते हो। तो नॉर्मली जो है जी पी आर एस सभी में होता है दोस्तों, तो इसलिए जी पी आर एस के थ्रू आप लोग ट्रांजेक्शन के सर्विस ले सकते हैं। All customer of the bank having operative and K Y C compliant. सभी जो अकाउंट हैं दोस्तों जिनको मोबाइल बैंकिंग की सुविधा चाहिए उनके खाते के वाई सी कंप्लायंस होने चाहिए। नॉर्मली दोस्तों सारी सर्विसेज बैंक की जो हैं उसमें के वाई के वाई सी कंप्लायंस ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, the customer can download registration form from the bank site. इसमें दोस्तों जो बैंक के साइड से, ओवरसीज बैंक के साइड से रजिस्टर फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं या ब्रांच में जाके इसको ले सकते हैं। और इसको the field of the application shall be submitted to the branch where the customer is having the account. The account should be K Y C compliant one. ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें हैं। और one time physical presence of the customer at branch, एक बार ब्रांच में रहना जाना उसका ज़रूरी है। ये नहीं कि किसी कोई दूसरा फॉर्म लेके गया वहाँ सबमिट कर दिया कि मुझे मोबाइल बैंकिंग चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। सामने जब तक कस्टमर नहीं आ जाता आप उसका मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट नहीं करेंगे। Branch shall register the request through the option provided in C B S menu and approve the same. ठीक है, तो जो सी बी एस मेनू है दोस्तों उसके थ्रू आपको मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों जैसे ही रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो आपको एस एम एस आएगा दोस्तों, उसके बाद यूज़र आईडी और पिन डालना है, फिर मोबाइल बैंकिंग में एम पिन, ये सारी चीज़ें आती है। इसके थ्रू आप लोग अपना मोबाइल बैंकिंग ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों इंटरनेट बैंकिंग। इंटरनेट बैंकिंग में दोस्तों ये थोड़ा सा क्रिटिकल प्रोसेस है दोस्तों, और इसमें सारे लोग इसका यूज़ अभी नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ जो अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं दोस्तों और या जिनको इंटरनेट बैंकिंग का थोड़ा सा नॉलेज है वो लोग इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ कर रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं दोस्तों कि यहाँ यूएस में और कंट्री में इसका क्या इफेक्ट। इससे पहले हम लोग देखते हैं दोस्तों, before we discuss about the different important aspect of internet banking, it is pertinent to go through classical observation of Mister Ernest T Perkins, first vice president in October 1997। ठीक है दोस्तों, तो जापान में इसका सबसे पहले, उसके बाद दोस्तों यूएसए में इसका सबसे पहले यूज हुआ। Internet banking and electronic channel USA. ठीक है दोस्तों, तो Ernest T Parkinson has observed that internet banking going forward would have great implication. Internet commerce, new types of electronic retail payment, electronic retail banking, the movement more generally of retail banking service to electronic delivery insurance. ठीक है दोस्तों, तो यूएसए में भी इसका बहुत जल्दी ग्रोथ हुआ दोस्तों। उसके बाद हम लोग अब डिस्कस करेंगे, एग्ज़ाम में आते नहीं हैं दोस्तों, उनका कंसेप्ट क्या है इसके ऊपर थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। Reserve Bank of India has confident confined, एक मिनट दोस्तों, Reserve Bank of India has codified the different concept of internet banking. ठीक है दोस्तों, the important observation and view mention in the report of the internet banking, जो उन्होंने ऑब्जर्व किया था रिजर्व बैंक ने दोस्तों, इसको इधर हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। Broadly the level of banking service offered through internet can be categorize in the three types. ठीक है दोस्तों, इसको तीन तरह से ये लोग यूज कर सकते हैं। द बेसिक लेवल, उसके बाद नेक्स्ट लेवल, फिर लास्ट में दोस्तों थर्ड लेवल। तो तीन लेवल में इन्होंने इंटरनेट बैंकिंग को कैटेगराइज किया है। The basic level service is the bank website which disseminate information of different product and services offered to the customer and member of the public in general. It may receive and reply customer queries through email. ठीक है दोस्तों, तो बेसिक लेवल क्या है, आपको सारे जो प्रोडक्ट हैं और सर्विसेज हैं वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे दोस्तों, और अगर आपको कोई क्वायरीज है तो भी ईमेल के थ्रू ये लोग उसका आंसर देते हैं। In the next level are simple transaction website which allow customer to submit their instructions, applications for different services, queries on their account balance, but do not permit any fund based transaction on their account. ठीक है दोस्तों, तो आपने पहला लेवल तो देख लिया, क्या देख लिया, इसमें जो है जो आपको प्रोडक्ट एंड सर्विसेज हैं वो आपके वेबसाइट पे रहेंगी और आपको कोई क्वायरीज है उसमें तो ईमेल के थ्रू आपको रिप्लाई करते रहेंगे। दूसरा है दोस्तों कि आप जो हैं वेबसाइट पे सबमिट देयर इंस्ट्रक्शन, आपको कुछ ज़रूरत है, कुछ एप्लीकेशन देना है तो उसका आप उसमें अपना एप्लीकेशन रेज कर सकते हैं दोस्तों, सबमिट कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो है दोस्तों फंड बेस कोई भी ट्रांजैक्शन अलाउ नहीं होता है। ये सेकंड लेवल का कैटेगराइजेशन है। दूसरा है दोस्तों third level, the internet banking services are offered by fully trans transactional website. ठीक दोस्तों, ये ये कौन सा था दोस्तों, ट्रांजैक्शनल सिंपल ट्रांजैक्शन वेबसाइट था, और ये इनका नॉर्मल वेबसाइट था। और ये जो थर्ड लेवल है दोस्तों, इसमें फुल्ली ट्रांजैक्शन वेबसाइट, ये सिक्योरिटी के हिसाब से डिसाइड किया गया है। ठीक दोस्तों, which allow the customer to operate on their account for transfer of fund, payment in different bill, subscribe to other product of the bank and transaction. ठीक है दोस्तों, तो आप लोग समझ गए। दूसरा है दोस्तों, from the perspective of banking product and services being offered through internet, internet banking is nothing more than traditional banking service delivered through an electronic communication backbone. ठीक है दोस्तों, इनका कहना है कि जो इंटरनेट बैंकिंग है कुछ और नहीं है, वो वही सारी सर्विसेज हैं जो आपको फिजिकल लेवल पे, ठीक है दोस्तों, ब्रांचेज में दी जाती थी, उसी को आपको इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के आधार पे दिया जा रहा है। Internet, but in the process it has thrown open issues which have ramification beyond for the new delivery channel. इसमें केवल फ़ायदा यही है दोस्तों कि आपको ब्रांच में नहीं आना है और घर बैठे अपने जो भी सर्विसेज हैं वो ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसका जो इंटरनेट बैंकिंग है दोस्तों, इसके कुछ डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं दोस्तों, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। It remove the traditional geographical barrier. ये आप जान ही रहे हैं दोस्तों कि पहले के बैंक जो थे, भैया हाँ ये बैंक यहाँ है, वहाँ तक जाना पड़ेगा, उसकी सर्विस एरिया यहाँ तक है, लेकिन इंटरनेट बैंकिंग आने से ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। ठीक है दोस्तों, आप कहीं भी बैठ के ग्लोबल ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। It has added a new dimension to different kind of risk traditionally associated with. अब देखें दोस्तों, जब नई नई चीज़ें आते हैं तो नए नए रिस्क भी आते हैं, इसलिए जब ये डिजिटल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग हुई है तो इस तरह के जो फ्रॉड हैं दोस्तों, ये सारी चीज़ें भी आगे बढ़ी हैं, तो उसके ऊपर भी बैंक को ध्यान देना चाहिए। सिक्योरिटी ऑफ बैंकिंग ट्रांजैक्शन, अब जो बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं दोस्तों, उसी के लिए हम लोग बात कर रहे थे कि उसमें किस तरह का साइबर क्राइम वगैरह से बचने के लिए क्या-क्या कदम उठाने पड़ते हैं। It poses a strategic risk of loss of business. अब दोस्तों जैसे जहाँ कुछ फ़ायदे हैं वहाँ नुकसान भी है। अब बहुत सारे अगर आपने बैंक में सिक्योरिटी वगैरह अच्छे से नहीं है तो साइबर क्राइम इतना ज़्यादा है कि बैंक का रेपुटेशन भी ख़राब होगा और कस्टमर धीरे धीरे आपसे दूर होते चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इंटरनेट बैंकिंग से जितना फ़ायदा है उतना नुकसान भी है। ठीक है दोस्तों, तो इंटरनेट बैंकिंग का ये दिए हैं किस तरह से ग्रोथ किया है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम वगैरह में नहीं पूछा जाता। ठीक है दोस्तों, अब जो इंटरनेट सर्विस है दोस्तों, उससे कौन-कौन सी फैसिलिटी उसके बारे में हम लोग एक निगाह डाल लेते हैं। View of balance in account, view of last few transaction, generate statement of account. ठीक है दोस्तों, transfer of fund from saving account, cash credit सभी जगह से आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। Transfer of fund to account which other bank with NEFT के थ्रू कर सकते हो दोस्तों। रेकरिंग डिपॉजिट लोन के जो स्टेटस है वो आप दे सकते हैं। Pay their indirect taxes, TDS वगैरह पे, यूटिलिटी बिल Book air ticket, purchase of unit of mutual fund, payment to several other merchant establishment. ठीक है दोस्तों, अब इंटरनेट बैंकिंग के लिए जो एलिजिबल कस्टमर है दोस्तों वो कौन कौन से होते हैं? इंडिविजुअल, कॉरपोरेट कस्टमर, ठीक है दोस्तों, प्रोप्राइटी कंसर्न जिसका है, customer, corporate customer which include limited company, partnership firm, trust, society, association, ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अब इसके लिए वही है दोस्तों, के वाई सी कंप्लायंस होना चाहिए। In case of individual the mode of operation account should be single or either survivor or any one or survivor. ठीक है दोस्तों, इस तरह का जो ऑपरेशन, ऑपरेशन का संचालन का डायरेक्शन है उसी तरह के अकाउंट जो हैं दोस्तों आपको इंटरनेट बैंकिंग के लिए एलिजिबल हैं। Jointly account holder is not allowed in internet banking. ठीक है दोस्तों, if an account holder has more than one account तो उनको कौन कौन से अकाउंट इसमें ऐड करना है वो कस्टमर के ऊपर आता है। ठीक है दोस्तों, कस्ट account in the name of minors and jointly operated account are not eligible. ठीक है दोस्तों, इस चीज़ को ध्यान कर लें, जो माइनर अकाउंट है एंड जॉइंटली ऑपरेटेड अकाउंट है वो इंटरनेट बैंकिंग के लिए एलिजिबल नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब इसके लिए प्रोसीजर क्या है दोस्तों, प्रोसीजर हर जगह कॉमन ही होते हैं। आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी दे सकते हैं और बैंक के वेबसाइट से भी दे सकते हैं, ब्रांच में जाके दे सकते हैं। ठीक दोस्तों, जैसे ही आप वहाँ रजिस्टर कर लेंगे आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, पिन मिल जाएगा दोस्तों। इसके थ्रू आप लोग इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यही रहा हमारा। अब देखें क्वेश्चन दिया है, electronic channel in retail banking refers to, क्या क्या है दोस्तों? एटीएम है, इंटरनेट बैंकिंग है, mobile banking, all of the. इसमें आंसर क्या है दोस्तों? ऑल ऑफ एबव। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ अगर हमारा वीडियो आपके लिए बेनिफिशरी बेनिफिट हो रहा है इससे दोस्तों, तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें दोस्तों, और अपने दोस्तों को भी इसे सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.